नमस्कार, Kanoon Ki Baat में आपका स्वागत है। मैं हूं Ashish Bhargava और मुद्दा ईडी का है, ईडी की शक्तियों को को लेकर है और इसके साथ साथ PMLA यानी prevention of money laundering act, जिसके ऊपर लगातार सवाल उठते रहे हैं, विपक्षी पार्टियां एकजुट होती रही हैं, सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारे मामले हैं, उसको लेकर है। क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो PMLA के उन प्रावधानों आ, आ, की समीक्षा करने को तैयार है जिन पर 2022 में सुप्रीम कोर्ट ने मोहर लगाई थी। ईडी की गिरफ्तारी की शक्ति, कुर्की की शक्ति, इसके अलावा जो है ई सी I R दर्ज करने की शक्ति, इसके साथ साथ और भी जो कई मामले थे जिसमें गिरफ्तारी, जब्ती और कुर्की के अलावा उसकी शक्तियाँ थी जिसको चुनौती दी गई थी, उस पर अब समीक्षा सुप्रीम कोर्ट करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, स्पेशल बेंच है, justice S K Kaul, justice Sanjiv Khanna और जस्टिस बेला एम त्रिवेदी की ये बेंच थी। केंद्र सरकार की दलील को सिरे से ठुकरा दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। केंद्र सरकार ने की तरफ से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा था कि जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है निगरानी की एफ ए एफ टी, वो इसका मूल्यांकन भारत में मनी लॉन्ड्रिंग का करेगी, इसलिए एक हफ्ते तक राष्ट्रीय हित में एक महीने तक राष्ट्रीय हित में आगे ना बढ़ा जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने नकार दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि PMLA के, के जो प्रावधान है उनकी समीक्षा भी राष्ट्रीय हित में हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो इस मामले में सुनवाई करेंगे और 22 नवंबर को तारीख तय की है फाइनल हियरिंग की। तुषार मेहता ये भी कह रहे थे कि तीन जजेस का फैसला 2022 का था और ये जो बेंच है ये भी तीन जजेस की है, इसलिए और जो 2022 का फैसला उस पर पुनर्विचार याचिका भी अभी पेंडिंग है, उस पर सुनवाई नहीं हुई है, लिहाजा इस बेंच को ये मामले की सुनवाई नहीं करनी चाहिए क्योंकि ये भी तीन जजेस की बेंच है, ये उस मामले की सुनवाई नहीं कर सकती। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस दलील को भी ठुकरा दिया और कहा कि वो इस मामले की सुनवाई कर सकते हैं। सुनवाई की रूपरेखा तय करने से उन्हें कोई नहीं रोक सकता। सुनवाई के बाद वो तय कर सकते हैं कि वो उस मामले को सुने या आगे रेफर कर दे या पांच जजों के संविधान पीठ को भेज दे। बड़ा मामला है, सुप्रीम कोर्ट अब इस मामले की सुनवाई करने जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो बिल्कुल इस मामले की सुनवाई करेगा। सभी याचिकाकर्ताओं को कहा है कि वो पूरी तैयारी करें और 22 नवंबर को जो है सभी पक्षकार, चाहे सरकार हो चाहे याचिकाकर्ता हैं, वो इस मामले पर अपनी अपनी दलीलें पेश करेंगे। तो काफ़ी अहम है ऐसे मोड़ पर विपक्षी पार्टी अभी सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी, ईडी पर लगातार सवाल उठाए गए थे। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने उस याचिका को सुनने से इनकार किया था, लेकिन ईडी पर सुप्रीम कोर्ट के कुछ फैसले भी आए हैं, कुछ टिप्पणियाँ भी आई हैं। मनीष सिसोदिया के मामले में बड़े सवाल ईडी से पूछे गए थे कि जब मनी ट्रेल वो साबित नहीं कर पाए हैं, मनीष सिसोदिया के पास अगर पैसा नहीं आया तो PMLA के तहत मनी लॉन्ड्रिंग के वो आप आरोपी कैसे हैं। इसके अलावा एक और जजमेंट आया जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ईडी जो है वो गिरफ्तारी के आधार उसको बताने पड़ेंगे किसी भी आरोपी को गिरफ्तार करने से पहले, और वो स्वयं मानकर नहीं चल सकती है कि जो आरोपी है वो अपना अपराध कबूल लेगा। तो बहुत सारी गाइडलाइन जारी हुई हैं, लेकिन एक विस्तृत मामला पहली बार सुप्रीम कोर्ट ने इस तरीके से उठाया है। तो यहाँ पर 2022 में जस्टिस ए एम खानविलकर की बेंच ने बड़ा फैसला एक सुनाया था और तीन जजेस की बेंच थी, उसने ईडी के जो शक्तियां थी उनको मंजूरी दे दी थी, वैधता को बरकरार रखा था और कहा था कि ईडी की गिरफ्तारी की शक्ति, ईडी की जब्ती की शक्ति, ईडी की जो कुर्की की शक्ति जो है वो तमाम जो प्रावधान है वो बिल्कुल सही हैं। लेकिन इस पर सवाल भी उठे थे और इसके बाद रिव्यू की मांग की गई थी और सुप्रीम कोर्ट ने 2022 में ही इस मुद्दे पर पुनर्विचार करने की आवश्यकता जताई थी और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि दो मुद्दे ऐसे हैं जिस पर सुनवाई की जा सकती है और इसके बाद इस मामले को खुली अदालत के लिए खोल दिया था। लेकिन और भी कुछ याचिकाएं आई जिसमें मांग की गई कि जो फैसला है वो गलत था और उस पर समीक्षा होनी चाहिए और उन याचिकाओं पर अब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला उठाया है। जो पहली पुनर्विचार याचिका है उसमें कार्ति चिदम्बरम जो सांसद हैं, पी चिदम्बरम के बेटे हैं, उनकी भी याचिका है, उन्होंने रिव्यू फाइल की थी। उस समय 242 याचिकाओं पर यह फैसला सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आया था, लेकिन उस पर सवाल उठते रहे हैं, खुद सुप्रीम कोर्ट सवाल उठाती रही है और अब सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर ईडी के कामकाज पर, ईडी की शक्तियों पर, मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट पर की समीक्षा करने का फैसला कर लिया है। नई दिल्ली से Ashish Bhargava, NDTV India.